लैला ने खिड़की से बाहर देखा। वो अपने प्यारे शहर लाहौर के खूबसूरत सीनरी को देख रही थी। उसके होठों पर एक खूबसूरत मुस्कान थी। आसमान साफ था और सूरज तेज चमक रहा था। वह बचपन में अमेरिका में रही, लेकिन 12 साल की उम्र में अपने परिवार के बाकी सदस्यों के साथ यहाँ आ गई। उसके तीन बड़े भाई थे, अली सबसे बड़ा, अब्दुल्ला और फिर फैजान सबसे छोटा। जबकि कुछ लोग सोच सकते हैं कि बड़े भाइयों का होना एक हेल जैसे लाइफ है, लेकिन लैला ने ठीक इसका अपोजिट सोचा। जब से वह पैदा हुई, उसके भाइयों ने उसका बहुत ख्याल रखा। उन्होंने उसे कभी भी नुकसान नहीं पहुंचने दिया। उसका पूरा परिवार उससे एक प्रिंसेस की तरह ट्रीट करता था और वह इसके लिए थैंकफुल थी। यहाँ तक कि अली भाई की पत्नी साइमा भाभी भी उससे प्रिंसेस की तरह ट्रीट करती थी। अली भाई और साइमा भाभी अपने दूसरे बच्चे को एक्सपेक्ट कर रहे थे। अब्दुल्ला पिछले दो सालों से स्टेट्स में थे और वहां लॉ की पढ़ाई कर रहे थे। आखिरी बार उसने उसे कुछ महीने पहले ईद पर देखा था। अपने सभी भाइयों में से अब्दुल्ला उनका फेवरेट था। वह परफेक्ट भाई की परफेक्ट डेफिनेशन था। वह उसे जहां भी जाना चाहती थी, जब भी जाना चाहती थी, ले जाता था। वे आधी रात को लाहौर के लाइवली सिटी में घूमते थे, स्नैक्स खरीदते थे और आइसक्रीम खाते थे। और अगर वह स्टेट्स में था, वह हमेशा अपनी छोटी बहन के लिए टाइम निकालता था और उससे पूछता था कि वह कैसी है। वह उसे रेगुलरली गिफ्ट्स भी भेजता था। अब उसे गलत मत समझो, वह अपने भाइयों से बहुत प्यार करती है, लेकिन अब्दुल्ला को कुछ ज्यादा ही पसंद करती थी। भले ही लैला को बहुत प्यार और देखभाल दी गई थी, लेकिन वह कभी भी बिगड़ैल लड़की नहीं थी। उसकी माँ ने उसे बचपन में ही सिखाया था कि उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। वह चाहती थी कि वह सही रास्ते पर रहे। उसके दरवाजे पर एक धीमी नॉक ने उसे उसके थॉट्स से बाहर ला दिया। अंदर आए। उनकी नौकरानी आयशा ने कमरे में कदम रखा और अपनी बीबी को हल्की मुस्कान दी। लैला बीबी, आपके वालदेन आपको बुला रहे हैं, उसने कहा। अच्छा, मैं आ रही हूँ, उसने जवाब दिया।
आयशा ने सिर हिलाया और कमरे से बाहर चली गई और दरवाज़ा धीरे से अपने पीछे बंद कर लिया। धीरे से आह भरते हुए लैला ने अपना दुपट्टा उठाया और उसे अपने चारों ओर लपेट लिया। आज उसके बाबा के कुछ दोस्त आ रहे थे। जाहिर तौर पर वे एक साथ कॉलेज गए थे और लंबे समय से एक दूसरे को नहीं देखा था। लैला उनसे मिली थी, लेकिन याद रखने लायक उस समय वह बहुत छोटी थी। वह उस समय पाँच वर्ष की थी। उसने अपने कमरे का दरवाज़ा खोला और लंबे हॉलवे से नीचे चली गई। यह विशाल घर उसके पिता को अपने माता पिता से विरासत में मिला था। वह अपने दादा दादी के बारे में सोचकर मुस्कुराई, जिनकी डेथ उसके टीनेज इयर्स में ही हो गई थी। वह सीढ़ियों से नीचे चली गई और लिविंग रूम में प्रवेश कर गई। उसने ऊपर देखा तो शाह उसकी ओर देखकर मंद मंद मुस्कुरा रहे थे। जबकि दूसरी तरफ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसकी आवाज कमरे में चारों ओर गूंज उठी। इसे अभी ठीक कराओ, नहीं तो तुम में से कोई भी फिर कभी अपने जीवन में एम्प्लॉयड नहीं होगा। उसकी डेथली आवाज ने हर किसी की रीढ़ में सिहरन दौड़ा दी। बकवास, उसने मन ही मन सोचा। आप सभी किसका इंतजार कर रहे हैं? काम पर वापस जाए। यस सर, बुदबुदाते हुए वे सभी जल्दी से कमरे से बाहर चले गए। जैन ने एक आह भरी और अपनी कुर्सी पर पीछे झुक गया। उनके एम्प्लॉइज की स्टुपिडिटी के कारण उनकी कंपनी लगभग एक मिलियन डॉलर का डील खो चुकी थी। वह पिछले कुछ टाइम से काफी टेंशन में थे। उसके माता पिता चाहते थे कि वह एक लड़की ढूंढे और घर बसा ले, लेकिन यह डेफिनेटली जैन के एजेंडे में नहीं था। उसे अपनी देखभाल के लिए किसी की जरूरत नहीं थी। उसे किसी अनजान लड़की का बोझ नहीं चाहिए था। उसने फिर से आह भरी और अपने सामने पेपरवर्क का सामना किया। मेरे पास अभी भी तीन स्टैक्स और हैं, उसने खुद से सवाल किया। उसने फिर एक आह भरी और काम पर लग गया। कुछ समय बाद जैन ने फाइनली अपनी सारी पेपरवर्क पूरी कर ली। उसने समय देखा तो लगभग साढ़े आठ बज रहे थे। वह उठा, अपनी सारी गंदगी साफ की और अपने ऑफिस से बाहर चला गया। जैन घर पहुंचा और उसके माता पिता डाइनिंग टेबल पर बैठे हुए थे। दोनों के चेहरे पर एक ब्राइट मुस्कान थी।
वह एक मिनट के लिए फ्रीज हो गया और सोचने लगा कि क्या हो रहा है। वह जानता था कि उन दोनों के मन में कुछ चल रहा है। जैन, बेटा, जल्दी करो और कपड़े बदलो और डिनर के लिए नीचे आओ, उसकी माँ ने कहा। उसके टोन में एक्साइटमेंट एविडेंट था। वह अभी भी कंफ्यूज्ड था। उसने बस अपना सिर हिलाया और सीढ़ियों से ऊपर चला गया। कंफर्टेबल कपड़े पहनने के बाद वह नीचे आया और सीधे डाइनिंग रूम की ओर चला गया, जैसे उसकी माँ ने कहा था। बैठने के बाद वह अपने लिए दाल डालने लगा और रोटी का एक टुकड़ा उठाकर खाने लगा। उसने ऊपर देखा तो उसकी माँ उसे घूर रही थी। उसने आह भरी और फिर पूछा, क्या हो रहा है? फिर उनकी माँ ने ये खबर दी जिस खबर से वह डर रहा था। उसने कहा, फाइनली हमें आपके लिए सही दुल्हन मिल गई। मिसेस शाह अपना उत्साह नहीं संभाल सकी। यह उसके लिए एक सपना सच होने जैसा था। आपका निकाह अगले फ्राइडे को होगा, वह एक बार फिर चिल्ला उठी। जैन सदमे में था। उसे अपने कानों पर विश्वास नहीं हो रहा था। उसकी माँ ने पहले से ही उसके लिए दुल्हन चुन ली है और अगले फ्राइडे को उसकी शादी होने वाली थी। मैं मना करता हूँ। यह बेतुका है। मैंने कहा था कि मैं इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहता। मैंने आपको यह पहले ही बता दिया था। उसकी आवाज़ पूरे घर में गूंज उठी। वह गुस्सा हो गया। वे ऐसा कैसे कर सकते हैं? जैन अली शाह, तुम फिर कभी अपनी माँ से इस तरह बात करने की हिम्मत मत करना। समझ गए? उसके पिता की आवाज़ तेज हो गई। जैन ने अपनी माँ की ओर देखा तो उसे एक हर्ट हुआ फेस दिखाई दिया। उसे तुरंत अपने वर्ड्स पर रिग्रेट हुआ। मैंने कहा क्या समझ गए? उसके पिता ने एक बार फिर दोहराया। उसकी आवाज़ फर्म थी। जी बाबा, जैन ने जवाब दिया। अच्छा है, और याद रखना बेटा, मैं जब भी चाहूं कंपनी वापस ले सकता हूं। मत भूलना, उसके पिता ने धमकी दी। बहुत बढ़िया, उसने मन ही मन सोचा। उसके पिता ने उसे उसकी सबसे कीमती चीज के लिए ही उससे धमकाया था। उसकी कंपनी। तुम अपनी माँ के साथ शॉपिंग करने जाओगे और लैला से शादी करोगे। समझ गए? उसके पिता ने एक बार फिर पूछा। हाँ, उसने जवाब दिया। और इस तरह उसकी किस्मत पर सील लग गई।